Hey all right and welcome to all in today is the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है प्रीलिम्स और मेंस के लिए उसको डिस्कस करते हैं। नाउ सबसे पहला यूनिक एनालिसिस इसलिए रहता है, जो भी हम न्यूज़ डिस्कशन करते हैं वो नोट्स के फॉर्म में करते हैं, यानी कि उसका जो भी सिलेबस में उससे टर्म्स मेंशन रहेंगे, UPSC रिलेटेड चीज़ें हैं वो सब डिस्कस हम कर लेते हैं। ओवरऑल एनालिसिस का सबसे पहला सेक्शन ये रहता है कि ओवरऑल सबसे पहले न्यूज़पेपर का ओवरव्यू दे देते हैं, कौन कौन सी न्यूज़ आई हैं। केरला में साइक्लोन आया ताउती, उसके बारे में पढ़ेंगे और आज एक दूसरी बॉडी पढ़ेंगे इनकॉइज, ये क्या है, ठीक है। कल हमने डिटेल में पढ़ा था, डिटेल में पढ़ने के साथ साथ इनकॉइज भी आज हम पढ़ने वाला है। थर्ड पिक में भी आ सकती है। फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट ये क्या होता है, एनजीओ को क्यों इसमें रजिस्टर करना पड़ता है। इसराइल और पैलेस्टाइन में अभी भी चीज़ें चल रही हैं। United Nation Security Council Sunday यानी कि कल रविवार को मीटिंग होती है जिसमें, ठीक है, इंडिया का क्या इंस्टांस है वो भी बताऊंगा, इंडिया ने क्या फेवर किया या, या नहीं इसराइल को ये बताऊंगा, और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्या बातें हुई, क्या बोला गया कि क्यों इसराइल और पैलेस्टाइन के बीच में अब क्या होना चाहिए, राइट। सब राज्य लॉकडाउन लगा रहे हैं। एडिटोरियल कुछ हम पढ़ेंगे डिटेल में, और कौन कौन सी सिचुएशन वर्स हुई हैं वो भी जानेंगे, कौन सा मॉडल ऑप्ट करना चाहिए। आज का सबसे इंपॉर्टेंट है ट्रिब्यूनल के बारे में, ये क्वेश्चन आज हम UPSC मेंस के लिए भी करेंगे। एनआईए ने सर्चेज की मदुराई में क्या हुआ ये डिटेल में डिस्कस करेंगे। सीबीआई ने अभी दो सीडीएससीओ ऑफिशियल को ब्राइबरी के केस में पकड़ा। अब सीडीएससीओ क्या था ये आपको पता होगा और सीबीआई के बारे में जानेंगे डिटेल में। वर्ल्ड लेवल पर जानेंगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अभी क्या इंस्टांस रहा, जो मीटिंग हुई उस पर क्या डिसीजन लिए गए, ठीक है, ये सब डिटेल में डिस्कशन आज के पेपर में करने वाले हैं। बट विदाउट मूविंग फर्दर, अगर आप सोशल मीडिया से कट हैं फिर भी आप टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर UPSC से रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मटेरियल आपको मिल जाते हैं। साथ साथ में क्या है, आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च करना है ऊपर चैट्स में at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ इस फ्री ग्रुप में होता क्या है, डेली के बेसिस पर देखिए एक फ्री में UPSC मेंस क्वेश्चन आपको करा दिया जाता है, मतलब मेन्स की प्रैक्टिस फ्री में हो जाती है। जो आंसर राइटिंग अच्छी होती है वो हम शेयर भी करते हैं ताकि जो हमारे पेड यूज़र आंसर राइटिंग करती हैं उसके हेल्प आप लोगों को मिल जाए। उसके साथ साथ जो दूसरे टर्म्स हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वो भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं डेली के बेसिस पर। तो इस टेलीग्राम चैनल को ज़रूर करना, ज्वाइन करना ना भूलें, राइट। बाकी अगर आप pr publication के पेड कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं और हमारे साथ मिलके प्रिपरेशन करना चाहते हैं बहुत अफोर्डेबल कम प्राइसेस में, तो yearly plan है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें पूरे एक साल तक The Hindu के notes, daily answer writing, NCERT six to twelfth chapter wise notes, phone guidance आपको मिल जाता है। अगर आप UPSC के लिए डेडिकेटेड एस्पिरेंट हैं तो yearly plan, NCERT test series plan, CSAT plan nine ninety nine rupees में आप अवेल कर पाएंगे, राइट, नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेल कर पाएंगे।
जिसमें ये वाला और ये वाला कोर्स दोनों ही लाइफ टाइम मिलेगा। अगर NCERT test series revise करनी है और जो प्रीलिम्स का सेकंड पेपर होता है CSAT का, उसकी वीडियोस के साथ पीडीएफ आपको मिलेगी। लेना कैसे हैं ये कोर्सेज, बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट हमसे शेयर करनी है और हम आपको अपने प्राइवेट ग्रुप में ऐड कर लेंगे। विद इन वन ईयर हमारे साथ 1500 से ज़्यादा UPSC एस्पिरेंट, मैं दूसरे एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाले नहीं बोल रहा, सिर्फ डेडिकेटेड UPSC एस्पिरेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं, राइट। और डेली के बेसिस पर बेनिफिट उठाते हैं अपने करंट नोट्स का और दूसरे हमारी गाइडेंस का। तो स्टार्ट करते हैं न्यूज़पेपर। सबसे पहले न्यूज़ है, पांच लोग मारे गए। जो इतनी तेज हवा चल रही थी केरला और कर्नाटका में भी अब धीरे धीरे पहुंचने वाला है। वेरी सीवियर साइक्लोन की कैटेगरी में इसको रखा गया है। साइक्लोन का नाम है ताउती और ये एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि आज शाम तक गुजरात की कोस्ट में भी ये पहुंच जाएगा। केरला और कर्नाटका में तो इसने पहुंच के पांच लोगों की डेथ भी हो गई, right. Gale force wind, heavy rainfall, high tidal waves यहाँ पर सब देखने को मिला केरला और गोवा में और कर्नाटका में। पांच लोगों की जान भी चले गई, बहुत सारे लोग मारे गए, सर्टेन हाउसेज अपरूट हो गए, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी पोल्स, हाउसेज तो नहीं, हाउसेज डैमेज हुए पर इलेक्ट्रिसिटी पोल्स पूरे उखड़ गए, सोचो, ठीक है। Trees and forcing large scale evacuation. अब इस पर आईएमडी ने क्या बोला, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो फॉरकास्ट करता है ताउती, उन्होंने ये बोला ये वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म की कैटेगरी में हम रखेंगे और अब अगले 24 घंटे में ये गुजरात कोस्ट को भी हिट करेगा। उसके साथ साथ एक पब्लिक इंफॉर्मेशन इश्यू की जॉइंट बुलेटिन इनकॉइस ने और आईएमडी ने कि ये डैमेज कर रहा है पोरबंदर, अमरेली, जूनागढ़ इन जगह पर। पर अब बात आती है, ठीक है आईएमडी तो आपको पता है क्या है, बट आपका सोचने का तरीका ये होगा कि आईएमडी तो चलो फॉरकास्ट करता है, लोगों को इन्फॉर्मेशन देगा, पर जॉइंट बुलेटिन इनकॉइस कौन है इसके साथ? इनकॉइस एक सेंटर है, Indian National Centre for Ocean Information Services, Hyderabad में सेंटर है। इसने मिलकर और आईएमडी ने एक पब्लिक इंफॉर्मेशन इश्यू किया कि बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है इस इस जगह पर। करीबन करीबन डेढ़ लाख लोगों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया गया। बहुत सारे केरला के जो डैम्स हैं, भारी वर्षा होने के कारण केरला के जो डैम्स हैं उनका भी लेवल बढ़ गया। उसके साथ साथ बहुत सारी जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स होती हैं, एनडीआरएफ और राज्य सरकार की एसडीआरएफ, उनको भी डिप्लॉय किया गया अलग अलग राज्यों में, जैसे केरला, कर्नाटक, ये सब, राइट। अब यहाँ पर से हमारी बहुत सारी इस न्यूज़ से UPSC के पर्सपेक्टिव में जानने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहले वेरी सीवियर आईएमडी, ताउती, ये क्या होता है डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज इस न्यूज़ में नई चीज़ भी है, इनकॉइस, ये क्या होता है, कैसे काम करता है। तो न्यूज़ में पूरा पढ़ा होगा, जब मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको गेल फोर्स विंड के बारे में, आपके मन में भी होगा सर ये गेल फोर्स विंड क्या लिखा है। देखिए अलग अलग जगह पर गेल फोर्स विंड के अलग अलग हालांकि उसकी डेफिनेशन है। अगर मैं यूनिवर्सल बोलूँ, जनरली सभी जो स्टेट्स में, कॉन्टिनेंट में माना जाता है। गेल फोर्स विंड का मतलब क्या होगा, आप कैसे कैटेगराइज करोगे या कैसे बता सकते हो कि गेल फोर्स विंड है? जब आप, मैं कहूँगा 60 से 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड हो विंड की, तो गेल फोर्स विंड के बेसिस पर कैटेगराइज करा जाता है। जैसे यूएस में है, इंडिया में और ज़्यादा डिफरेंस वेरिएशन होते हैं, बट इंडिया में हमें कौन से जानना है, वेरी सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म या साइक्लोनिक स्टॉर्म के बेसिस पर कैटेगरी जाननी है। तो आई थिंक अब आपको पता चल गया होगा कि इस न्यूज़ से क्या-क्या चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। नाउ देखिए, इस तरह से हम आपको अपने पेड यूज़र ग्रुप में ऐड करते हैं, जहां पर इस तरह से मटेरियल आपको मिल जाता है। सबसे पहले आईएमडी जान लेते हैं। ऑल ओवर इंडिया में एक चीफ गवर्नमेंट एजेंसी है जो मेट्रोलॉजी, सिस्मोलॉजी, उससे जुड़े हुए सब्जेक्ट के बारे में जानकारी देती है। 1875 में बनी थी, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर आती है, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। जिसको मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट या मेट्रोलॉजिकल बारे में जितनी भी जानकारी से रिलेटेड सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे इरिगेशन, सिंचाई में उनको जानना पड़ता है, एविएशन, कोई प्लेन उठा उड़ा रहा है या नहीं, वो कहेगा यार मैं तो बादल से टकरा जाऊंगा, मुझे बता आईएमडी से, तो आईएमडी फोरकास्ट करता है। तो समझे, तो शिपिंग हो गया, एविएशन, एग्रीकल्चर, कोई भी डिपार्टमेंट है, सबसे पहले ये किसके फोरकास्ट पर डिपेंड रहते हैं, सब आईएमडी के फोरकास्ट में डिपेंड रहते हैं। कहीं पर हीट वेव आना, कहीं पर कोल्ड वेव आना, हैवी रेन, भारी वर्षा होना, बहुत ज़्यादा बर्फबारी होना, ये सब आईएमडी ही बताता है। अभी हाल में ही यानी कि दो दिन पहले एक साइक्लोन आता है ताउती। ताउती जो है आ, लक्षद्वीप, आज तो ये गुजरात में भी शाम तक गुजरात आ, जो है कोस्ट को भी हिट करने वाला है, ठीक है। अब साइक्लोन की बात करते हैं। नाउ अब अगर मैं बात करूं ताउती का नाम किसने दिया होगा, हमने कल भी पढ़ाया था, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल है, डब्ल्यूएमओ है और एस्केप है, ठीक है, दोनों मिलके एक तरह से इंटर गवर्नमेंटल बॉडीज़ हैं जो सब डिसाइड करते हैं कि दो हज़ार में हालांकि ओमान मस्कट में ये डिसाइड किया गया था कि जो साउथ एशिया में है या ट्रॉपिकल साइक्लोन है जो इंडियन ओशियन में आते हैं उसका नाम कैसे दिया जाना चाहिए। तो वैसा ही जो वर्ड है ताउती, ये सजेस्ट किया है म्यांमार, लिखा तख्तई है पर इसको ताउती इस तरह से प्रोनाउंस करते हैं, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। और म्यांमार में या म्यांमार की बर्मीज लैंग्वेज में इस शब्द का मतलब है, ताउती का मतलब होता है एक छिपकली, जैसे एक सडन एक छिपकली जाती है ना इधर से उधर या अपने प्रे को कैच करती है, उसके बेसिस पर यह नाम दिया गया है। Name is the fourth from the new list of, अभी एक सौ उनहत्तर नाम जो है रिलीज किए गए हैं आईएमडी के द्वारा लास्ट ईयर, और उनमें से अलग अलग तेरह कंट्रीज देती हैं, याद रखो हर एक कंट्री ने तेरह नाम दिए हैं, और हमारे ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए तेरह कंट्रीज़ हैं, जैसे म्यांमार, भूटान, ये सब, बांग्लादेश, ये सब नाम होते हैं, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान है, ये सब कंट्री के मिलकर एक ग्रुप बना है जो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन जब भी इंडियन ओशियन में आएगा तो वो नाम देंगे, ठीक है। तो तेरह कंट्रीज़ हैं, तेरह की तेरह कंट्रीज ने हर एक कंट्री ने तेरह तेरह नाम दिए, तो उसके बेसिस पर 169 हो गए। और याद रखो ट्रॉपिकल साइक्लोन इंडियन ओशन के लिए जो डाटा लिस्ट रिलीज करती है वो आईएमडी ही करती है।
अब आपको कि ठीक है आईएमडी ने तो किया, मैं कहूँगा आईएमडी एक बेसिस में और कैटेगराइज करती है। अभी हमने पढ़ा था ना आईएमडी ने साइक्लोन ताउती को वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में कंसिडर किया है। इसका मतलब जो विंड स्पीड रही होगी 118 से 221 किलोमीटर पर आवर। कल हमने देखा था विंड स्पीड कितनी थी, 160 किलोमीटर पर आवर। तो मे बी UPSC प्रीलिम्स में ये पूछने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आईएमडी की कैटेगरी के बेसिस पे, आईएमडी के कैटेगरी के बेसिस पे जो साइक्लोन की इंटेंसिटी आप कैसे बता सकते हो। कभी आईएमडी कहेगा सुपर साइक्लोनिक स्टॉर्म आया, तब समझ जाना 220 222 किलोमीटर पर आवर से भी ज़्यादा तेज हवा की स्पीड है। साइक्लोनिक स्टॉर्म ये होता है बासठ से सतासी किलोमीटर पर आवर। फिर सबसे डिप्रेशन आया है कहेंगे तो इक्यावन किलोमीटर पर आवर, बस इतनी स्पीड चलती है, ठीक है। आई थिंक ये भी आपको याद करना चाहिए। अब न्यूज़ में एक आज नई चीज़ आई थी, INCOIS, Indian National Centre for Ocean Information Service. News में क्यों रहा? हाल में ही इनकॉइस हैदराबाद ने सेलिब्रेट किया इंटरनेशनल वीमेंस डे 8 मार्च को। इनकॉइस एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर काम करता है, हैदराबाद में लोकेटेड है, 1999 में स्टेब्लिश हुआ था। अर्थ सिस्टम साइंस ऑर्गेनाइजेशन की एक यूनिट है जो कि न्यू दिल्ली में है। जनरली ये क्या करती है यार, ओशियन से, जैसे नाम बता रहा ना, नाम सजेस्ट कर रहा है, ओशियन रिलेटेड इंफॉर्मेशन है। और सोसाइटी, इंडस्ट्री, गवर्नमेंट एजेंसी को जब भी एडवाइस की ज़रूरत होती है रिगार्डिंग द ओशियन इंफॉर्मेशन तो उसको बताता है, ठीक है। तो ओशियन इंफॉर्मेशन, ओशियन में कुछ भी हुआ, मिनरल एक्सप्लोरेशन कहाँ पर है, कितना करना चाहिए, आ, किस ओशियन को कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है, खासकर इंडियन ओशियन, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। उसके साथ साथ एक और है अर्थ सिस्टम साइंस ऑर्गेनाइजेशन, हमने कहा ये इसी की यूनिट होती है। अब इसको जान लेंगे तो इनको इसको अच्छे से समझ पाएंगे। एसओ एक एग्जीक्यूटिव आर्म है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर, पॉलिसी और प्रोग्राम करता है। जनरली जो आईएमडी फॉरकास्ट करता है ना वो इम्प्रूव करता है जनरली। एसओ क्या करता है, जो भी फॉरकास्ट, वेदर, क्लाइमेट, हजार्ड, जो भी चीज़ें हैं उनकी कैपेसिटी को जो हमारी जितनी और ज़्यादा एडवांस उसको बनाने का काम करता है। साइंस, क्लाइमेट सर्विसेज जो भी चेंज होगी वो बताता है। इसकी चार ब्रांचेज हैं, ocean science and technology, atmospheric climate technology, polar science and cryosphere, ये सब इसकी ब्रांचेज हैं। ये चीज़ याद रखना, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंदर काम करता है इनकॉइस, हैदराबाद में है, 1999 में है और ओशियन से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन ये दे देता है। नाउ भारत में क्या चल रहा है, second Covid wave show sign of peaking. और डेली के बेसिस पर आप सबको पता है, मैं डेली के बेसिस पर आपको ये न्यूज़ बताते रहता हूँ कि कितने साढ़े तीन लाख केसेस तो आपको डेली के बेसिस पर 8 मई से 15 मई तक देखने लगातार मिले। उसके बाद पॉजिटिविटी रेट हालांकि कम हो रहा है but number of cases same है, राइट।
आंध्र प्रदेश है, आसाम है, कर्नाटका है, पॉजिटिव रेट धीरे धीरे बढ़ रहा है। मतलब पॉजिटिविटी रेट क्या होता है, अगर मैं एक टर्म बोलूँ आपको, टीपीआर बोलते हैं, number of positive cases identify per hundred test है। अगर 100 लोगों का टेस्ट कर रहे हैं उसमें से कितने लोग पॉजिटिव आ रहे हैं उसका यहाँ पर डाटा है 22%। हालांकि वो पहले 22 था, अब 19% तक का हो चुका है। बट धीरे धीरे अलग अलग राज्यों में अलग अलग इसके फैक्ट्स और फिगर्स हैं। किसी राज्य में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो किसी राज्य में कम। जनरली अगर उत्तराखंड के बारे में बात करो, पिछले फर्स्ट वेव में जो टीपीआर था बहुत कम था पॉजिटिव रेट। अगर 100 लोगों का टेस्ट कर रहे हैं तो मुश्किल से 5 या 6 लोग पॉजिटिव आ रहे हैं। पर इस बार कुंभ मेले की वजह से बहुत ज़्यादा ये इशू और बढ़ गया, राइट। चलिए उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने अभी यूनियन होम मिनिस्ट्री से ये बोला है कि क्या आप डेडलाइन बढ़ा सकते हो एफसीए अकाउंट की। आप कहोगे सर एफसीए अकाउंट क्या है? मैं कहूँगा यार आप में से बहुत सारे लोगों का सपना होगा कि आप एनजीओ के लिए काम करो, ठीक है। आपने एनजीओ अपनी खोली और बहुत सारे लोग भी उनसे जुड़ गए और अब चाहिए आपको फंड की ज़रूरत, ठीक है। अब आपको फंड की ज़रूरत चाहिए। अब आपकी जो एनजीओ है, ठीक है, उसको यहाँ से तो फंड मिल रहे हैं भारत से। अब आप चाहते हो कि यार फॉरेन फंड भी मिले, क्योंकि यार हमारी बहुत सारी ऐसे ही जो हम सोशल मैसेज या सोशल काम कर रहे हैं वो फॉरेन में भी चलता है और फॉरेन के लोग भी भारत के लिए डोनेट करते हैं। अगर किसी एनजीओ को अगर चाहती हैं वो फॉरेन फंड रिसीव हो तो उसको एफसीआरए एक्ट में रजिस्टर करना पड़ता है और उसको एफसीआरए अकाउंट बनाना पड़ता है। तो अभी का यही है कि यार एफसीआरए बनाने के लिए, अकाउंट बनाने के लिए अभी डेडलाइन दी गई थी कुछ 1 अप्रैल, और अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि क्या होम मिनिस्ट्री इसको बढ़ाएगी या नहीं, ठीक है। तो ये तो हम बाद में जानेंगे, बढ़ा लेगी तो ठीक है, डेट से हमें कुछ मतलब है नहीं वैसे, ठीक है। मतलब ये है कि अगर कोई भी एनजीओ फॉरेन फंड रिसीव करना चाहती है तो उसको सबसे पहले एफसीआरए एक्ट में रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके लिए अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। तो ठीक है, एफसीआरए अकाउंट अगर ओपन करना पड़ेगा तो एफसीआरए एक्ट कौन से एक्ट के बेसिस पर काम करता है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 और गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के अंदर ये आता है। अगर सिंपल सी बात है यार, भारत में अगर किसी भी एनजीओ को फॉरेन फंडिंग मिल रही है या दी जा रही है, अब आप कहोगे ठीक है ये सर सर आपने बता दिया फॉरेन फंडिंग के लिए यह है नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट है। अब आप ये बताओ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से ही क्यों यार? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से अगर फंडिंग आ रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो क्यों नहीं रेगुलेट कर रही है? मिनिस्ट्री ऑफ होम मिनिस्ट्री क्यों, होम अफेयर्स क्यों है? तो चलो उसके पीछे भी रीज़न बताता हूँ, बट इसको अच्छे से समझो पहले कि भारत में कोई भी एनजीओ खुलेगी तो वो उसको फॉरेन फंडिंग आ रही है तो एफसीआरए के अंदर उसको रजिस्टर करना पड़ेगा और ये इंप्लीमेंट कर रहा है होम अफेयर्स एक्ट। ये भी इंश्योर करता है कि अगर वही है जो चीज़ मैंने बताई हिंदी में समझा कि वही थ्योरी बेस्ड है।
इस एक्ट के अंदर जो है ऑर्गेनाइजेशन को हर पाँच साल में अपने को रजिस्टर करना पड़ता है और उसके लिए अलग अलग जो एनजीओ को पैसा भी मिलता है। जैसे कोई बच्चों के लिए काम कर रही है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग, वीमेन ट्रैफिकिंग की जो भी बातें होती हैं उसके लिए भी एनजीओ काम करती है, तो उसके लिए भी फॉरेन फंडिंग मिलती है। सिंस देखो act is internal security legislation, जो कानून है वो इंटरनल सिक्योरिटी के कानून से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर नहीं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से या होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है। ठीक है, आपके मन में होगा इंटरनल सिक्योरिटी से क्या मतलब है। मैं बहुत सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। आ, ये वारदातें कुछ आ, अगर मैं बात करूँ 2011 से लेकर 2014 के बीच में बहुत ज़्यादा हुई, आ, और उससे पहले भी, ठीक है, उससे पहले भी अगर मैं बात करूँ 2000 से लेके 2009 2008 तक तो बहुत सारी फाइनेंशियल क्राइसिस भी आ चुका था 2008 में तो, बट उस फाइनेंशियल क्राइसिस से मतलब नहीं है, मैं सिर्फ एयर बता रहा हूँ कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रखता था। फाइनेंशियल क्राइसिस तो हुआ हुआ, उसके साथ साथ क्या हुआ था ना, बहुत सारी एनजीओ हमारे काम करती थी और पाकिस्तान क्या करता था, उन जो एनजीओ को टारगेट करता था और बोलता था कि हम आपको पैसा सप्लाई करेंगे, ब्लैक मनी सप्लाई करेंगे, आप क्या करो उन पैसे से वेपन खरीदो, हथियार खरीदो, जो इंडिया में क्या करो वो फैलाओ, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ फैलाओ, टेररिज्म फैलाओ। तो तभी यहाँ पर होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है, क्योंकि ये इंटरनल सिक्योरिटी का मतलब है। अगर फॉरेन फंडिंग आ रही है तो सोचो कितना ज़्यादा रेगुलेट करना मुश्किल होगा, राइट। और सभी एनजीओ को एफसीआरए के अंदर रजिस्टर करना मैं नॉर्मल बोल रहा हूँ, पर बहुत मेहनत लगती है किसी एक एनजीओ को, और उसको अचीवमेंट मानती है कोई भी एनजीओ की अगर हम एफसीआरए के अंदर रजिस्टर हो गए तो। आई थिंक अब आपको क्लियर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि इंटरनल सिक्योरिटी या मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर ये कैसे आती है। नाउ लगातार सिचुएशन वैसे ही है, Israel bombs home of Hamas Gaza chief, right, और इसराइल और पैलेस्टाइन के बेसिस पे तो ये चलिए लास्ट वर्ल्ड अफेयर में बता दूंगा इसकी भी स्टोरी डेली के बेसिस पे। अगर आप सात दिन से अगर आप देख रहे हो हमारा लेक्चर तो मैं डेली की स्टोरी बता रहा हूँ, आज भी वो स्टोरी बता दूंगा। हर राज्य में लॉकडाउन को बढ़ाया जा रहा है, वैसे ही दिल्ली में 24 मई तक लॉकडाउन बढ़ चुका है, हरियाणा में भी 24 मई तक बढ़ चुका है, उत्तराखंड में भी 25 मई तक बढ़ चुका है, अभी 18 तक था पर बढ़ा दिया गया है। एडिटोरियल की बात करते हैं, मैं कहूँगा यार वैक्सीनेशन प्रोसेस शुरू हो गई है, कोई कह रहा है कोवैक्सीन लगी है, कोई कह रहा है कोविशील्ड लगी है, उसके अलावा कोई दूसरी वैक्सीन है भी नहीं। बट अभी बात ये आती है कि यार अभी हमें यूनिवर्सल वैक्सीनेशन करना है, सभी लोगों को वैक्सीन देनी है अट्ठारह प्लस से लेके पूरा जितना भी एज के हैं, तो हमें कहीं ना कहीं दूसरी मेडिसिन पे, दूसरी वैक्सीन पे जो है रिलाई करना होगा। उसके लिए रशिया अभी हमारा, रशिया कुछ 935 या 936 की एक डोज दे रहा है हमें, ठीक है, किसकी, स्पुतनिक की। हालांकि आ चुका है रशिया से सप्लाई जो है डिलीवर तो हो चुकी है, बट वो तब वो अप्लाई होगी अच्छे से इफेक्टिवली जब हम जुलाई से यहाँ पर प्रोडक्शन करना शुरू कर देंगे। क्योंकि अभी बात करें भारत में दो ही वैक्सीन जो हैं।
चल रही हैं कोवैक्सीन और कोविशील्ड, और उसके बेसिस पर अगर आप देखोगे तीन से सिर्फ दस प्रतिशत तक का भारत की पॉपुलेशन अभी वैक्सीनेटेड है, तो हमें दूसरी दवाइयों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। भारत ने अभी ये भी बोला है कि ट्रिप्स एग्रीमेंट से वेव ऑफ मांगा है। ट्रिप्स का मतलब क्या होता है, जो अलग अलग देश होते हैं ना, अलग अलग देश होते हैं जो जिनका पेटेंट रहता है, यानी कि किसी देश ने कोई आ, कोरोना की वैक्सीन बनाई तो उनका पेटेंट रहता है दस से पंद्रह सालों का, और दस से पंद्रह सालों में पेटेंट रहता है तो कोई दूसरा आदमी या दूसरा साइंटिस्ट उस वैक्सीन को नहीं बना सकता। तो अभी जैसे भारत में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है तो उनको दूसरी वैक्सीन की ज़रूरत होगी और सस्ते दामों में, ठीक है। तो उन्होंने बोला है कि आप अपना पेटेंट हटा दीजिए और ताकि हम आ, उसका ब्लूप्रिंट लेके जेनेरिक दवा बना सकें, सस्ते दामों में उसको अवेल करा पाएँ। अब एक पेटेंट एक्ट भी है 1970। अब इसके लिए ये चीज़ हमेशा याद रखना, पेटेंट एक्ट 1970 में ये बोला है सेंटर को पावर दी गई है कि आप किसी स्पेसिफिक कंपनी को लाइसेंस दे सकते हो और स्पेसिफिक वैक्सीन बनाने के लिए, ठीक है। उसी एक्ट में सेक्शन 92 है, ये कहता है कि centre to issue compulsory licence in circumstances of national और extreme emergency, centre compulsory licence issue कर सकता है, ठीक है। तो अब बात आती है कि ठीक है पेटेंट एक्ट 1970 ही है, सेंटर को यहाँ पर पावर दी गई है, बट यहाँ पर एक और चीज़ है कि यार जो ये कानून है ना इसमें थोड़ा सा स्ट्रिक्ट इम्प्लीमेंटेशन है। तो यहाँ पर सेंटर को क्या होना चाहिए, उनको अपनी कॉन्ट्राडिक्टरी जो स्टैंड है उसको चेंज करना चाहिए कि कंपलसरी लाइसेंसिंग होना चाहिए। That would allow the manufacture of vaccine and import drug without the consent of patent holder, ठीक है। कि यहाँ पर अगर कंपलसरी लाइसेंस होगी तो उस मैन्युफैक्चर को वो अलाउ कर देगा कि बिना पेटेंट होल्डर के वो क्या कर सकता है, आ, जो है बिना पेटेंट होल्डर की कॉन्सेंट से, बिना परमिशन से वो क्या कर सकता है, इंपोर्टेंट ड्रग का मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है। तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम ये लेवल पे है। आ, जैसे एग्जांपल अगर यहाँ पर in the case of Bharat Biotechnic Biotech Covaxin, जिन्होंने कोवैक्सीन बनाई है, जिसको कोलाबरेट किया गया था, फंड भी किया गया था आईसीएमआर और एनआईवी ने। So the ICMR can license other public sector vaccine manufacturer to help augment in supply over the medium term. तो आईसीएमआर ने अगर उसको बना रखा है, उसमें पैसे लगाए हैं, तो आईसीएमआर दूसरे पब्लिक सेक्टर को भी बोल सकता है और या किसी मैन्युफैक्चर, वैक्सीन मैन्युफैक्चर को परमिशन दे सकता है, ठीक है। तो अभी सरकार को ये बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी क्या होता है यार, यहाँ पर देखो important drugs without the consent of patent holder, तो थोड़ा सा ये बिना पेटेंट होल्डर की कॉन्सेंट से आप बना सकते हो, थो, थोड़ा सा ये रिजिड है, इसमें थोड़ा सा जो फ्लेक्सिबल रहना पड़ेगा हमारी सरकार को, ठीक है, ताकि जो इंटरनेशनल हम कानून भी फॉलो कर सकें, राइट। चलिए नाउ अब बात आती है सेकंड। सेकंड ये है कि यार एक प्रोजेक्ट है सेंट्रल विस्टा रिडेवलपमेंट प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट में नई पार्लियामेंट बिल्डिंग बन रही है, प्राइम मिनिस्टर का नया घर बन रहा है और वाइस प्रेसिडेंट का नया घर बन रहा है। तो सरकार से बहुत सारी अपोजिशन की पार्टीज लोग ये भी डिमांड कर रहे हैं कि यार इतना बड़ा पेंडेमिक आया है और आपको अपने घर की पड़ी है, तो क्या इसको आप डिले नहीं कर सकते? National Museum of India, Indira Gandhi National Centre for Arts, National Art set to be demolished to make for new building, इन सबको डिमोलिश करने की बात की गई है नए बिल्डिंग बनाने के लिए। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। तो एट द एंड इस एडिटोरियल का कंक्लूजन यही है कि सरकार जो है उसको कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा। The government will lose nothing if it were suspended the project. और पेंडेमिक में सरकार ज़्यादा ध्यान दे, क्योंकि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में भी पैसा लग रहा है अभी, उस पैसे को अगर यूटिलाइज करें भारत की जनता को सेव करने के लिए तो सरकार अभी कोई लूज नहीं करेगी चीज़ों को, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना कि अभी इसको डिले किया जा सकता है। नाउ बात आती है चाइना और आ, इंडिया के बारे में जो टसल चल रहा था पिछले साल, तो उसी को आप उसको याद किया गया है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको हम ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, बट यहाँ पर वही है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जो लद्दाख में ये सब चीज़ें हो रही थी, क्लैशेस चल रहे थे भारत और चीन के बीच में, और हमारे कुछ जवान भी शहीद हुए थे। तो उसमें कुछ जोग्राफिकल लोकेशन है, देपसांग प्लेन है, गलवान, गोगरा, हॉट स्प्रिंग, ये सब लद्दाख में, राइट। पेंगोंग सो लेक, ठीक है, कैलाश रेंज, डैम चौक, ये यहाँ पर क्या हुआ, क्लैशेस हुए थे। अब यहाँ पर ठीक है क्लैशेस तो हुए थे, और अगर मैं बात करूँ रीजनल हमारे चाहे कंट्रीज हैं जैसे बांग्लादेश, श्रीलंका है, उनको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट था यार भारत सरकार में। और भारत सरकार अभी सब, सबको पता है कितना ज़्यादा कोविड नाइन्टीन फेलियर भारत सरकार का देखने को मिल रहा है। अब बांग्लादेश और श्रीलंका क्या कर रही हैं, चाइना से बोल रही हैं कि यार हमें वैक्सीन दे दो, भारत तो कुछ ही काम का नहीं है, ठीक है। ये उनके ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है, बट आप सबको पता है एक्चुअल में यही बोला जाता है, ठीक है। क्योंकि बांग्लादेश और श्रीलंका, इवन बांग्लादेश से सोचो, चाइना ने डायरेक्टली ओपन में पब्लिक में ये बोल दिया कि आप क्वाड ग्रुप ज्वाइन नहीं करेंगे, अगर ज्वाइन करते हैं तो सीरियस इसके कॉन्सिक्वेंसेज आपको झेलने पड़ेंगे, राइट। ऐसा क्यों? क्योंकि बांग्लादेश और श्रीलंका को क्या लग रहा था कि यार चलो हमारा पड़ोसी मुल्क है भारत और हमें ये वैक्सीन देगा, भारत के बाद तो खुद वैक्सीन नहीं है, राइट। तो चाइना की अभी तो डब्ल्यू एच ओ ने जो वैक्सीन है वो अप्रूव कर दिया। अब ये जो बांग्लादेश और श्रीलंका कहाँ से लेंगे, चाइना से लेने वाले हैं। तो ब्रॉडर क्वेश्चन यही आता है कि सिर्फ एक कोविड कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन फेलियर के बेसिस पर जो कोविड नाइन्टीन को जो है अच्छे से कर्व ना करने के फेलियर के बेसिस पर बहुत सारी दूसरी चीज़ें भी इम्पैक्ट होती हैं। भारत की चाहे फॉरेन पॉलिसी को बदलना हो या रीजनल जो देश हैं, नेबरिंग जो देश हैं, उनका जो फॉरेन पॉलिसी का ट्रेंड है वो चेंज होना हो, ज़्यादा वो किस में झुकाव हो गया अब उनका चाइना क्या, क्योंकि उनको उनके बर्डन के नीचे झेलना पड़ेगा। अब जो चाइना है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं अपना मैसेज देंगे इंडिया के अगेंस्ट में। दूसरा, with India now trying to import vaccine for its own population, ठीक है, commitment to other poor countries under Gavi, sorry for the pause, बीच में कॉल आ गया था ना। इंडिया ने जो दूसरी वैक्सीन दी गई थी कमिटमेंट गावी कोवैक्स स्कीम के अंदर दी गई थी, ठीक है, तो ये पूरा हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। अब मैं सबसे पहले यार यहाँ पर एक आर्टिकल लिखा गया है, ये एक ही जो सेक्शन ऑफ सोसाइटी को फोकस किया गया है जिसमें वीमेन वर्कर की बात आती है। अगर मैं कोविड नाइन्टीन के नेगेटिव इम्पैक्ट के बारे में बताऊं तो इस पर हमने ऑलरेडी एक आंसर राइटिंग की भी है। नाउ देखिए, अब आप कहेंगे सर आंसर राइटिंग तो दिखा दीजिए, क्वेश्चन भी बता दीजिए। मैं कहूँगा आज सत्रह मई है, तेरह मई UPSC मेंस क्वेश्चन हमने पूछा था, comment on all negative impact of lockdown के क्या नेगेटिव इम्पैक्ट है हमारी सोसाइटी में with reference to current pandemic. तो इस पर देखो आंसर मैं बता देता हूँ। सबसे पहले रूरल अर्बन डिवाइड बहुत ज़्यादा बढ़ा, इस तरह से आंसर लिखते हैं, ठीक है, कोई मेंस आंसर राइटिंग ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, तो ये आप लिखोगे। स्कूल ड्रॉप आउट बढ़ा, जेंडर बाइस इंक्रीज हुआ, सेक्स वर्कर्स के लिए, ट्रांसजेंडर के लिए कोई स्पेसिफिक स्कीम नहीं लाई गई जो कि एक वल्नरेबल सेक्शन है हमारे समाज के। मैटरनल डेथ और स्टिल बहुत ज़्यादा अगर बात करूं कोविड नाइन्टीन के ही वैक्सीन पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, जो दूसरी और ज़्यादा कंसर्न वाली डिजीज़ेज़ हैं उन पर फोकस नहीं किया गया है। सबसे घरेलू हिंसा अगेंस्ट वीमेन बहुत ज़्यादा बढ़ी है, अगेंस्ट वीमेन आपने लिखना था इसमें, ठीक है। मिड डे मील है, न्यूट्रिशन है, बहुत ज़्यादा कम हुआ है। उसके साथ साथ इसके सॉल्यूशन भी हैं कुछ हमारे, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ गैजेट्स हम दे सकते हैं जैसे स्मार्टफोन, लैपटॉप, शिक्षा और स्वास्थ्य के लिए। प्राइवेट प्लेयर्स को आगे आना चाहिए, जैसे प्राइवेट प्लेयर्स एक एग्जांपल, लोगों के पास कंप्यूटर नहीं है तो अभी एक कंपनी ने ये बोला था कि टीसीएस थी आई थिंक, उन्होंने कहा था कि हम अपने पुराने यूज्ड कंप्यूटर बच्चों को देंगे, जो कि एक बहुत अच्छा यहाँ पर सॉल्यूशन था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला इंटरवीन करेगी, सिविल सोसाइटी आगे आएगी, गवर्नमेंट की इनिशिएटिव है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जिसमें चावल मिल रहा है, एक किलो दाल मिल रही है, जिनने लोन लिया उसको थोड़ा सा देना, मॉरेटोरियम देना कि आप तीन महीने बाद चुकाओ, पीएम केयर्स फंड, ये सब चीज़ें इंक्लूड कर दी हैं मैंने पूरे अपने आंसर राइटिंग में। तो जो भी हमने आंसर राइटिंग का बॉडी पार्ट किया उसमें एक और पॉइंट डाल लो कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में लार्ज पॉवर्टी तो बढ़ी है, मैसिव डिस्ट्रप्शन हुआ है लेबर मार्केट का, और सबसे ज़्यादा जो कंसर्न है वो है महिलाओं का पार्टिसिपेशन। जेंडर एम्प्लॉयमेंट जो गैप है बहुत ज़्यादा है। अगर महिला वर्कर की बात करूँ अठारह प्रतिशत है, सेवेंटी फाइव परसेंट जिसमें मैन है, ठीक है। रीज़न क्या है? अच्छी जॉब नहीं है, सोशल नॉर्म्स, समाज उनको काम करने देता नहीं है, हाउस होल्ड बर्डन भी ज़्यादा है, घर का काम करना, साफ़ सफाई करना, चाय बनाना, चूल्हा चौका करना, ये भी बहुत ज़्यादा ऐसे फैक्टर हैं जो किसी एक महिला को काम करने से रोकते हैं। आ, इसके लिए क्या कोई ऑथोरिटेटिव रिपोर्ट है? यस, एक रिपोर्ट है स्टेट ऑफ वर्किंग इंडिया 2021, वन ईयर कोविड नाइन्टीन की, जिसमें पेंडेमिक ये बताता है कि इस सिचुएशन को और ज़्यादा वर्स हो गया है। इकसठ प्रतिशत जो मेल वर्कर हैं अनअफेक्टेड रहे ड्यूरिंग लॉकडाउन, वाइल नाइनटीन परसेंट जो वीमेन है, ठीक है, आ, इस काइंड की जो चीज़ें उन्होंने फेस करनी पड़ी। इस साल के एंड तक 47 परसेंट एम्प्लॉयड वीमेन who had lost jobs during the lockdown, अपने दोबारा काम वो नहीं कर पाई, जो कि वहीं जो पुरुष थे वो सिर्फ सात प्रतिशत थे। तैंतीस प्रतिशत फॉर्मल सैलरीड मैन जो है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में आ गए, ठीक है, डेली वेज ट्वेंटी नाइनटीन से ट्वेंटी ट्वेंटी। और ऐसे ही बहुत सारे रैंडम फैक्ट हैं, बट मैं यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ सिर्फ कि एक सेक्शन विमेन वर्कर का भी कम हुआ है, ये आप डायरेक्ट बता सकते हैं, ठीक है। अब आप कहोगे क्या ये पहले उसमें लिखा नहीं होगा क्या? लिखा था, मैं दिखाता हूँ इसको आपको। यहाँ पर अगर आप देखोगे जेंडर वाइज बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, तो जहाँ पर शिक्षा के लिए है वैसे ही वीमेन पार्टिसिपेशन भी आप इसमें इंक्लूड कर दोगे आप, ठीक है। तो यही होता है कि एडिटोरियल के नोट्स कैसे बनाएं, जो हमने आंसर राइटिंग कर दी ना उसी के आगे नोट्स इंक्लूड कर दो आप। तो क्या सरकार ने इसके लिए कुछ किया है? यस, पीएम गरीब कल्याण योजना के साथ साथ मनरेगा भी चलाई अभी है, राइट। चलिए उसके बाद कोविड नाइन्टीन के इतने ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहे हैं, आ, तो केरला का क्या मॉडल है? केरला बहुत सिंपल सी बात है यार, अपने जो लोकल लेवल पे, विलेज लेवल पे वो एम्पावर करता है, लोकल बॉडीज़ को फाइनेंस करते हैं, केरला के ऑफिशियल्स को पावर दी जाती है, पंचायत जो मेंबर हैं, म्यूनसिपल काउंसिलर हैं, वो अपने लेवल पे कोविड नाइन्टीन को कंट्रोल कर रहे हैं। मुंबई मॉडल भी है कि हर एक उसमें मॉनिटर किया जा रहा है कहाँ पर कितना बेड है, कितना आईसीयू वाले बेड हैं। केरला मॉडल डिज़र्व करता है पूरा इंडिया, ठीक है। केरला मॉडल कुछ अलग नहीं है, वो बस पहले से ही हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में अच्छा स्पेंड करता है, आईसीयू बेड है, ठीक है। तीसरा, राज्य सरकार को, जो राज्य सरकार है, केरला की असेंबली है, स्टेट केरला की लेजिस्लेटिव असेंबली है, वो विलेज लेवल पर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को बहुत ज़्यादा एम्पावर करती है। ये ऐसा लेवल है, ऐसा केरला का मॉडल है, हेल्थ मॉडल, जो पूरे राज्य को फॉलो, पूरे देश को के हर राज्य केंद्र शासित प्रदेश को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। अलग अलग जगह पर केरला ने पहले ही क्वारंटाइन सेंटर बनाए हैं और ज़्यादा से ज़्यादा वो टेस्टिंग करने में बिलीव करते हैं। तो अगर कोई राज्य बनना चाहे हमारे देश का कोई भी राज्य तो केरला है, तमिलनाडु जैसे हमारे राज्य बनने चाहिए अगर हम शिक्षा और स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो, राइट। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं ट्रिब्यूनल सिस्टम। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ट्रिब्यूनल होता क्या है, तब ये आप आर्टिकल समझ पाओगे। नाउ सबसे पहले ट्रिब्यूनल आपको बता दूं ट्रिब्यूनल होता क्या है। General studies paper two tribunal judiciary में पूछा जाता है। ट्रिब्यूनल एक क्वाजी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन है। जुडिशियल इंस्टीट्यूशन आप सबको पता है, हाई कोर्ट, परमानेंट कोर्ट होते हैं, जैसे हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, ये जुडिशियल इंस्टीट्यूशन हो गए। क्वाजी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन वो होते हैं जो आधा फैसला सुना सकते हैं, मतलब फैसला डिसीजन सुना सकते हैं। तो ट्रिब्यूनल एक तरह से क्वाजी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं। जैसे एडमिनिस्ट्रेटिव है, टैक्स रिलेटेड डिस्प्यूट है, उसको सॉल्व करने में, क्योंकि आप सबको पता है हमारे कोर्ट के पास बहुत ज़्यादा पेंडिंग केसेस होते हैं, तो एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया कि हम ट्रिब्यूनल बनाएंगे, ठीक है। ये दूसरे भी फंक्शन परफॉर्म करता है, जैसे दो पार्टीज़ के बीच में सुलह कराना, प्रशासनिक डिसीजन लेना, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लेना। ट्रिब्यूनल जो टर्म है, जो शब्द है, ये डिराइव किया गया वर्ड ट्रिब्यून से, जिसका मतलब होता है magistrate of the classical Roman public. Tribunal का जो ऑफिस होता है जिसे ट्रिब्यून्स कहते हैं, that is a Roman official under the monarchy and the republic with the function of protecting the citizen from arbitrary action. कभी किसी से टैक्स बहुत ज़्यादा ले लिया गया तो उसके लिए पहले से ही ये मतलब कई वर्षों पुराने ये ऑफिशियल्स हुआ करते थे। तो एक ट्रिब्यूनल होगा, जनरली एक पर्सन होगा जिसमें जज करने की अथॉरिटी है, जो डिटरमाइन कर सकता है, जो डिस्प्यूट सॉल्व कर सकता है, वो ट्रिब्यूनल के अंदर काम करता है। हाल में ही बहुत सारे जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनको मर्ज किया गया, जैसे फाइनेंस एक्ट 2017 में मर्ज किया गया आठ ट्रिब्यूनल को, जिसमें एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट अपीलेट ट्रिब्यूनल है, इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के साथ अलग अलग ट्रिब्यूनल को यहाँ पर जोड़ा गया। आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा कि बहुत सिंपल सा फंडा बताता हूँ। कोर्ट के पास बहुत ज़्यादा पेंडिंग केसेस होते हैं, तो इसीलिए वो हर जगह पर एक ट्रिब्यूनल बनाती है। जैसे मैं कहूँगा यार अगर किसी ने जंगल जला दिए तो वो कोर्ट के पास जा सकता है, बट कोर्ट के पास ऑलरेडी पहले से दूसरे पेंडिंग केसेस हैं, तो इसलिए तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बनाई, ठीक है। याद होगा ना 2010 के एक्ट में एनजीटी एक्ट बना, स्टैच्यूटरी बॉडी एक्ट बना, तो जितने भी इन्वायरमेंट रिलेटेड केसेस होती हैं वो कौन संभालती है, एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। और इतनी ज़्यादा पावरफुल है वो, कंपनसेशन है, किसी प्रोजेक्ट को रोकना है, सोचो ट्रिब्यूनल कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिसीजन सुनाते हैं। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया है ट्रिब्यूनल क्या है। तो अभी यहाँ पर हम एक एनटीसी की बात कर रहे हैं कि अब नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन बनाएंगे। अब सोचो नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन कैसे काम करेगा। एनटीसी देखो ऑल ओवर इंडिया में जितने भी ट्रिब्यूनल है, चाहे आ, कोई भी एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ट्रिब्यूनल है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है, तो जितने भी ट्रिब्यूनल्स काम कर रहे हैं उनको किस तरह से एडमिनिस्ट्रेटर करना है, उनके स्टाफ की कमी है तो स्टाफ रखना है, इंफ्रास्ट्रक्चर कुर्सी चेयर की कमी है तो वो भी देखना है एनटीसी का काम। तो एनटीसी सेटअप करने की अभी बात की जा रही है। हाल ही में केंद्र सरकार ने बहुत सारे ट्रिब्यूनल्स को और अथॉरिटीज़ को जो है अबोलिश कर दिया गया।
और एक तरह से एक ऑर्डिनेंस लाया गया, ठीक है। क्या लाया गया? एक ऑर्डिनेंस लाया गया। क्या ऑर्डिनेंस एक प्रॉपर लीगल प्रोसेस है? अगर प्रीलिम्स में आएगा तो आप कहोगे नहीं। लीगल प्रोसेस वो होती है जहाँ पर कोई बिल पहले लोकसभा में या राज्यसभा में पास होगा, फिर लोकसभा राज्यसभा, फिर या राज्यसभा लोकसभा में, फिर प्रेसिडेंट के पास साइन होके जाएगा, तब वो बिल एक्ट बनेगा। वो एक प्रॉपर लीगल प्रोसेस होती है जहाँ पर कानून बनाने की प्रोसेस की जाती है। बट अभी क्या है, एक ऑर्डिनेंस लाया गया। ऑर्डिनेंस का मतलब क्या होता है, जब लोकसभा और राज्यसभा सेशन में नहीं होती है। सेशन का मतलब क्या होता है, हमारे तीन सेशन होते हैं, आप सबको पता है, B M W, budget session, monsoon session और विंटर सेशन। तो इन सेशन के दौरान लोकसभा और राज्यसभा मिलती है, बट जब नहीं मिलती है तब कानून कैसे बनाए जाएंगे? तब एक हमारे एक प्रोसेस है जिसे ऑर्डिनेंस बोला जाता है, जहां पर हमारे राष्ट्रपति जी, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस से एक कानून पास कर देते हैं सडन, अगर हाउसेज, कोई भी एक हाउस अगर सेशन में नहीं है तो, ठीक है। तो सबसे पहले तो एक ऑर्डिनेंस पास किया गया कि इन ट्रिब्यूनल को, जैसे फिल्म सर्टिफिकेशन अपीलेट ट्रिब्यूनल को जो है रोक दिया गया, बहुत सारे ट्रिब्यूनल को बैन कर दिया गया। हालांकि एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था 2019 का, Roger Mathew versus South India Bank, no judicial impact assessment was conducted prior to abolishing the tribunal through this ordinance. कोई मतलब जुडिशियल इंपैक्ट असेसमेंट करा ही नहीं गया। इन ट्रिब्यूनल को एबोलिश करने से पहले क्या इनके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं वो देखे गए? नहीं देखे गए, ठीक है। तो चलिए, अब आपने कहा कि ठीक है, धीरे धीरे बहुत सारे ट्रिब्यूनल्स को ख़त्म कर रहे हैं, तो सेंटर ने अभी ये सोच रहा है सेंटर कि हम एनटीसी बनाएंगे, एक नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन। मैं आपसे आज पूछूंगा यही comment upon the NTC and its significance, डेढ़ सौ शब्दों में ये पूरा होगा, आपको ये लिखना है, ठीक है। एनटीसी नेशनल ट्रिब्यूनल कमीशन एक इंडिपेंडेंट अम्ब्रेला बॉडी है जो अलग अलग ट्रिब्यूनल्स हमारे पूरे देश भर में काम करेंगे, उनको सुपरवाइज करना है, आ, उनके मेंबर्स को अपॉइंट करना है, एडमिनिस्ट्रेटिव और इंफ्रास्ट्रक्चर नीड्स क्या होंगे उन ट्रिब्यूनल्स की वो देखना है, ठीक है। ये सबसे पहला आइडिया किसने दिया था? इंट्रोडक्शन आप ऐसे शुरू कर सकते हो। The idea of NTC was first mooted in L Chandra Kumar versus Union of India 1997 में ये आइडिया आया था कि ऑल ओवर देश में जो इतनी सारी ट्रिब्यूनल्स हैं उनके स्टाफ को या दूसरे फंक्शनिंग कैसे जो है रेगुलेट करेंगे। तो इंडिपेंडेंट बॉडी की तरह ये उभर के आएगी जिसमें बहुत सारी चीज़ें इनके काम होंगे, ठीक है। अपॉइंटमेंट है ट्रिब्यूनल्स का, मेंबर का रिमूवल है, उनका ट्रांसफ़र है, इंफ्रास्ट्रक्चर है। NTC must be established by a constitutional amendment और बैक्ड बाय स्टैच्यू, ठीक है। स्टैच्यू का मतलब होता है एक तरह से लीगल बैकिंग एनटीसी को मिलनी चाहिए, ऐसा बोला गया है, ठीक है।
दूसरा है इंपॉर्टेंट ये भी देखने को मिलता है कि एक इंडिपेंडेंट रिक्रूटमेंट करनी हो या बहुत सारी जो दूसरी बॉडीज़ हैं उनको सुपरवाइज करना हो तो एनटीसी ही काम करती है। तो at the end establishing and the NTC will definitely entail a radical restructuring of present tribunal system को बहुत मजबूत करने वाली है। नाउ डेली के बेसिस पर बताता हूँ कहीं ना कहीं Covid CoWIN updated for Covishield dose. NIA ने अभी यहाँ पर मदुराई में सर्च कंडक्ट किए हैं। यहाँ पर अभी क्या है uh, कि फेसबुक में बहुत ज़्यादा ऐसे कंटेंट डाले जा रहे हैं जो सही नहीं है, सोशल डिसहारमोनी बना सकते हैं, तो एनआईए ने यहाँ पर कंडेम्ड किया है, ठीक है, और सर्चेज भी कंडक्ट की है। अब एनआईए है क्या वो डिस्कस कर लेते हैं। मैं स्टोरी भी बता देता हूँ ताकि आपको और ज़्यादा ये न्यूज़ न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, पहले बता दूँ। ये क्या हुआ, एक हिंदू मैन था, हिंदू धर्म का था मदुराई में, उसने 2013 में इस्लाम धर्म को अपना लिया और अभी वो क्या कर रहा है, एनआईए ने उसको इन्वेस्टिगेट कर रहा है क्योंकि वो फेसबुक में बहुत ज़्यादा बकेत जो है पोस्ट डाल रहा है। बकेत पोस्ट क्या होगा जिससे हिंदू मुस्लिम के बीच में इतना यूनिटी पीस बना है, अभी इतना लोगों के मन में है, बस डिसहारमोनी फैलाना, तो इसीलिए एनआईए उसको भी सर्च कर रही है, राइट। तो एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, बात आती है 2008। 2008 में हुआ क्या था, 2008 में मुंबई टेरर अटैक हुआ था जिसमें ताज होटल और बहुत सारे होटल्स को कब्जा लिया था, बेसिकली ताज होटल। तो उसमें सबसे बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर की बात कर रहे थे। मुंबई पुलिस ज़्यादा उतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर पाई, तो एक सेंटर को ज़रूरत पड़ी कि यार हमें एक ऐसी एजेंसी की ज़रूरत है जो स्टेट की पुलिस को भी रेगुलेट करे। हालांकि अगर छत्तीसगढ़ के बारे में बात करूं तो उसने एनआईए जब बनी थी ना, उन्होंने बोला था कि यार ये हमारे फेडरल स्ट्रक्चर को जो है वायलेट कर रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स को वायलेट कर रही है। आपको कोई कैसे सर? मैं कहूँगा एनआईए है, अगर एनआईए देखो किसने बनाई है, सेंटर ने बनाई है। सेंटर अब क्या करेगा, अगर एनआईए है तो वो स्टेट की पुलिस को भी सुपरवाइज कर सकती है, तो ये हमारे फेडरल स्ट्रक्चर को पूरी तरह वायलेट कर रहा है, है ना। फेडरल स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है कि एक जगह सेंटर लिस्ट है, सेंटर अपने कानून बनाएगा, एक है स्टेट लिस्ट, मतलब अपने आप में दोनों पावरफुल हैं, ऐसा नहीं कि सेंटर सुपरवाइज कर लेगा। तो ये फेडरल कैरेक्टर नहीं है, इसलिए छत्तीसगढ़ ने इसके अगेंस्ट प्रपोजल भी दिया था हमारी सुप्रीम कोर्ट को। आई थिंक अब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया है। एनआईए एनआईए एक्ट आया 2008 में after the Mumbai terror attack, और इसको काम दिया गया कि अगर भारत की सिक्योरिटी सॉवरेनिटी अगर हार्म होती है, वायलेट होती है तो आप काम करना। एटॉमिक न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है, काउंटरफीट इंडियन करेंसी है, आ, इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, इसकी ब्रांचेज भी बहुत जगह हैं जैसे गुवाहाटी, कोची, लखनऊ, मुंबई। 2019 में सुधार किया गया और बोला गया कि इसको और ज़्यादा पावर दी दे दी जाएगी। ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, साइबर टेररिज्म है, मैन्युफैक्चरर है, ये सब। आ, दूसरा एनआईए का एक स्पेशल कोर्ट भी होता है जो जज प्रिजाइड करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट ही उसको अपॉइंट करती है। एक चीज़ यह याद रखना, अगर स्पेशल कोर्ट कोई फैसला सुना रही है, अगर फिर अपील करनी है तो लास्ट डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट का ही होता है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है, सीबीआई ने अभी अरेस्ट किया है दो मेडिकल डिवाइस ऑफिसर्स को अहमदाबाद के, जो कि सीडीएससीओ से बिलोंग करते हैं और ऐसा आ, उन पर अभी केसेस ये लगाए जा रहे हैं कि उन्होंने रिश्वत ली है, क्योंकि अभी मेडिकल फील्ड में बहुत ज़्यादा रिश्वत भी चल रही है। तो बात आती है एक तो सीबीआई की और दूसरा है सीडीएससीओ। ये है क्या? देखो सीडीएससीओ आपने कहाँ पढ़ा होगा, देखो सीडीएससीओ हमने पढ़ा था जब हम drug controller general of India कर रहे थे। तो डीसीजीआई जो होता है वो सीडीएससीओ के अंदर ही काम करता है और जो डीसीजीआई अप्रूवल करता है वैक्सीन की लाइसेंस को, ठीक है, जहाँ पर भी ऐसी वैक्सीन्स होती हैं जो ब्लड से रिलेटेड ब्लड प्रोडक्ट वैक्सीन और ऑल ओवर इंडिया में लेबोरेटरी जो साइंटिस्ट को पूरा बताना, उनको ट्रेनिंग देना, इंपोर्ट होना, एक्सपोर्ट होना, क्वालिटी कैसे मेंटेन होना, वो डीसीजीआई ही काम करती है। तो इसको अभी किसकी गिरफ्तारी की गई? सीबीआई ने उनको अरेस्ट किया गया। सीबीआई क्या होता है? Central bureau of investigation, ministry of personnel, public pension and public grievances के अंदर आती है। और सीबीआई इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका कन्विक्शन रेट पैंसठ से सत्तर प्रतिशत तक है, यानी कि अगर सौ प्रतिशत केस मिलते हैं तो पैंसठ से सत्तर प्रतिशत सीबीआई उसको सॉल्व कर सकती है। सीबीआई के डायरेक्टर कैसे अपॉइंट होते हैं? पहले होते थे दिल्ली स्पेशल इस्टेब्लिशमेंट एक्ट के बेसिस पर, बट 2014 से सीबीआई के डायरेक्टर को अपॉइंट किया गया। आ, अभी तक 2014 तक तो डीएसपी एक्ट के बेसिस पर होता था, पर 2014 में एक लोकपाल एक्ट आता है, वो बोलता है कि हम एक रिकमेंडेशन देंगे, एक कमेटी होगी जो सीबीआई के डायरेक्टर को अपॉइंट करेगी, उसके हेड करेंगे पीएम, दूसरे मेंबर होंगे लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे या leader of single largest party, chief justice of India होंगे या सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे। फिर बस होम मिनिस्टर लिस्ट देता है और ये कमेटी चुन के बना लेती है। दो साल का इसका टर्म है। सीवीसी एक्ट 2003 में इनकी गाइडलाइन से लिखी गई है। ना उसके बाद अभी देखो तीन लाख के केसेस तो कम हुए हैं, पर डेथ देखो चार हज़ार हुई हैं, जो कि बहुत ज़्यादा वर्स कंडीशन है। वर्ल्ड लेवल पर बारे में बात करूं, इसराइल और पैलेस्टाइन का जो इशू अभी चल रहा था तो उस पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई और यहाँ पर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का इंस्टांस ये रहा कि उन्होंने बोला कि immediate end to deadly violence, warning भी दी गई कि fighting could plunge the region into uncontainable security हो सकती है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। तो इस न्यूज़ को थोड़ा सा और ज़्यादा क्लियर में मैं आपको बताऊंगा। तो इन्होंने यूनाइटेड नेशन के जो चीफ हैं उन्होंने बोला fighting must stop, it must stop immediately, ऐसे स्टांस रहे। चलो ठीक है, यहाँ पर सभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने ये बोला। अब बात ये आती है कि भारत का क्या रोल रहा। इंडिया ने ये बोला कि कंप्लीट डी एस्केलेशन होना चाहिए जो हॉस्टिलिटीज़ हुई हैं। ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि आप सबको पता है इंडिया ने इमीडिएट, मैं कहूँगा इसराइल का उतना प्रो इसराइल सपोर्ट नहीं दिखाया जैसे दूसरी कंट्री ने दिखाया, जैसे यूएसए ने। तो इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में जो भी चीज़ें हुई, भारत का ये इंस्टांस रहा था कि डी एस्केलेशन होना चाहिए, क्योंकि भारत ने ये बोला कि बहुत सारे लोग मारे गए हैं, इंक्लूडिंग जिसमें बच्चे भी इंक्लूड हैं। और इंडिया के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, एम्बेसडर हैं यूनाइटेड नेशन के लिए, टी एस त्रिमूर्ति जी, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है। अब आपका मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि चलो ठीक है, भारत ने डी एस्केलेशन बोला, हॉस्टिलिटीज़ ये है, पर भारत के जो कश्मीर वाले हिस्से में मुस्लिम जो लोग हैं उन्होंने एंटी इजराइल प्रोटेस्ट किए हैं। अब आप कहोगे ठीक है यार, भारत ने ये क्यों दिया, इजराइल इतनी ज़्यादा मदद कर रहा है। अभी कोविड नाइन्टीन में अगर किस देश ने अगर ज़्यादा मदद की है भारत की तो वो इजराइल है। भारत को बहुत ज़्यादा जो डिफेंस के वेपन भी इजराइल ही सपोर्ट करता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी इजराइल बहुत ज़्यादा मदद करता है भारत को। पर बात यह आती है कि अभी इंडिया ने सपोर्ट क्यों नहीं किया या इंडिया क्यों एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट क्यों नहीं देना चाहता। देखो एक्चुअल में ये थोड़ा सा फॉरेन अफेयर्स के बेसिस पे थोड़ा सा लॉजिकल है, आपको और ज़्यादा डीप घुसना होगा इनसे। और ये सिर्फ एक ही का डिसीजन नहीं होता। अगर कोई एम्बेसडर बोल रहे हैं यूनाइटेड नेशन के, यूनाइटेड नेशन के परमानेंट जो हमारे एम्बेसडर हैं वो बोल रहे हैं टी एस त्रिमूर्ति जी, तो इसका मतलब सोचो कितना है, एनएसए बैठे होंगे, पीएम बैठे होंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बैठे हैं, सब ने मिलकर ये डिसीजन लिया कि यार कैसे स्टेटमेंट रिलीज करना है, हमारी फॉरेन जो पॉलिसी है वो किस तरह से चेंज होगी। तो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करते हैं। तो ये एक छोटा डिसीजन नहीं, नहीं है, बहुत बड़ा डिसीजन है। ऐसा क्यों? अगर आप देखोगे इसराइल के आसपास हमारे दूसरे देश भी हैं जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। अभी इसराइल में हो क्या रहा है, जो जूइस है, अरब कंट्रीज यानी कि मुस्लिम जो पैलेस्टाइनी हैं उन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहा है। अत्याचार तो मैं नहीं कहूँगा, दोनों के बीच में बमबारी हो रही है। इसराइल कह रहा है कि हमास एक टेररिस्ट ग्रुप है, वहाँ से अटैक हो रहा है, हम भी अटैक कर रहे हैं, हम भी पीछे नहीं हटेंगे, सिंपल सी बात है। तो अभी जिन पर अटैक ज़्यादा हो रहा है या जो हार रहे हैं वो मैं कहूँगा मुस्लिम देश हैं या मुस्लिम कंट्रीज़ हैं या मुस्लिम कम्युनिटी हैं। तो इस पर दूसरी मुस्लिम कम्युनिटीज़ भी होगी, ठीक है, जैसे ओआईसी है। तो उसके साथ साथ इस्लामिक कॉपरेशन जो है, दूसरा जैसे हमारे ईरान के बगल में दूसरे देश भी हैं, सऊदी अरेबिया है, ईरान है, ठीक है, यूएई है। तो अगर हम एक्सट्रीम अगर स्टेटमेंट होते हैं तो हम इनको भी नाराज़ कर देंगे, सऊदी अरेबिया, यूएई, जिनसे हम क्या है एनर्जी, आप सबको पता है तेल, अगर आप गाड़ी चला पा रहे हो, स्कूटी चला पा रहे हो, तो इन देशों का सबसे बड़ा रोल है। अगर हम इसराइल को एंटी मतलब पैलेस्टाइनी को अगर यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करें, तो अगर प्रो हम अगर इसराइल स्टेटमेंट दें तो हमारा मिडिल ईस्ट का जो मेजर स्टेबिलिटी है वो हमारी, क्योंकि हमें यार दोनों तरफ देखना पड़ता है। ऐसा नहीं कि हम यार इसराइल हमारा पुराना दोस्त है तो हम पूरे एक्सट्रीम पॉइंट दे देंगे, ऐसा हम नहीं कर सकते, याद रखना, ठीक है।
यूके में प्रिपेयर हो रहा है B dot one dot six one seven dot two strain, धीरे धीरे बहुत ज़्यादा ये हार्मफुल है, ठीक है। तो हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है पूरे न्यूज़पेपर को। जल्दी जल्दी आपके कमेंट पढ़ लेते हैं। सर जो हाईलाइटेड पेपर है उसका वीडियो बिल्कुल पेड ग्रुप को देते हैं, आप पेड ग्रुप होंगे तो आपको भी मिलेगा। द थीम तौकती आपका सही आंसर है। मिस्टर अमन जैन, अमन जैन भी हमारे पुराने यूज़र हैं। सर रेट्रोस्पेक्टिव के अगेंस्ट कोई कंपनी कोर्ट जा सकती है क्या, और सर जो कौन सी कोर्ट के पास, ठीक है। जनरली वैसे पहले उसी कंट्री के कोर्ट में जाते हैं, जैसे हमारी सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में तो हार गई थी केन एनर्जी, फिर इंटरनेशनल कोर्ट पर गई थी। Hello sir, how are you, hope I you will be fine. Sir agriculture for pre and mains के लिए कहाँ से कवर करूँ, और उन पेड स्टूडेंट के लिए मैं वो आपसे डायरेक्ट कुछ डिस्कशन वही कृति सक्सेना जी वही है, मैंने यही इसलिए डिस्कशन यहाँ शुरू किया है, जो अनपेड हैं, जो पेड यूज़र्स नहीं हैं, उनके कमेंट्स का हम डायरेक्टली रिप्लाई करते हैं। सर आप जो बताते थे कि कौन सी न्यूज़ के नोट्स बनाने हैं, कौन सी न्यूज़ के नहीं, तो आप ये बताना कंटिन्यू रखिए एंड पर्टिकुलर न्यूज़ के पहले ही बताते जाइए, सो नोट डाउन, ठीक है, ओके ओके, ये हम कल से करते हैं, ठीक है। Thank you S style. Sir COVID nineteen diabetes वालों लोग इम्पेक्ट क्यों करते हैं? जनरली यार शुगर लेवल पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली है कोमॉर्बिडिटी, और यहाँ पर भी इन्होंने एक्सप्लेन किया है तो इसको आप पढ़ लें। सर लूसेंट जो कि बिल्कुल सही है। सर 2022 के लिए न्यूज़पेपर कब से स्टार्ट करें? january से कर, करना है आपको। Good afternoon so good Himanshu, अब तो फीवर होगा फिर आज आपको, अच्छा है, ठीक है, फीवर होना। सर प्लीज़ पीडीएफ ये पेड यूज़र में मिलती है। सर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड सारे एक्ट कहाँ से पढ़ें? लक्ष्मीकांत के पीछे एक पूरी दे रखी है एनेक्स, आप उसको पढ़ें। सर आप जोक्स बहुत अच्छे करते हैं, thank you, thank you Neeta. Geography books list sir, GC Leong और NCERT are more than enough. Sir great, thank you Vineet. Sir what should prefer daily vision current और मंथली? मैं कहूँगा अनामिका जी आप मंथली करें क्योंकि ये बर्डन आपका कम कर देता है। तौती नेम्ड बिल्कुल सही है, गुड मॉर्निंग। नोडल मिनिस्ट्री क्या होती है? नोडल मिनिस्ट्री मिस्टर केदार वो होती है जो इम्प्लीमेंट करती है चीज़ों को। थैंक यू मिस्टर अभय। ताउती आ गया, हाँ विनय ताउती आ गया। सर डिवीजन कर दे सकते हैं क्या सेवन नाइन्टी नाइन? बिल्कुल संदीप राणा जी कर सकते हैं। Thank you today my first class, very interesting class, thank you Bhagyashree. Sir Babri Masjid क्यों डिमोलिश किया गया? uh, हालांकि प्रिया यहाँ पर आपको मिल गया होगा। uh, बाबरी मस्जिद यार थोड़ा सा पॉलिटिकल uh, यहाँ पर क्रिटिसाइज़ भी किया जाता है। उस समय के लाल कृष्ण आडवाणी जी की सरकार हुआ करती थी और उसमें ये भड़काया जा रहा था और बहुत सारे हिंदू मुस्लिम के दंगे चल रहे थे यार। और पहले भी हिंदू मानते थे कि वहाँ पर बाबरी मस्जिद जो बनाई गई थी वहाँ पहले मंदिर था, इसलिए बहुत सारे ये धर्म से रिलेटेड चीज़ें हैं। चलिए आज का एंड कोड रखते हैं रिंग सेरेमनी, ठीक है, थैंक यू. मेरी नहीं, ठीक है, किसी और की, थैंक यू.